प्रथमं शैलपुत्री च, द्वितीयं ब्रह्मचारिणी, तृतीयं चंद्रघंटेति कुष्मांडेति चतुर्थकं, पंचमं स्कंदमातेति, षष्ठं कात्यायनीति च, सप्तमं कालरात्रीति महागौरीति चाष्टमं, नवमं सिद्धिदात्री च नवदुर्गा प्रकीर्तिता। ओम दुंग दुर्गाय नमः। जय माता रानी। दोस्तों, आपके अपने चैनल Dharm Sadhna में आपका बहुत बहुत स्वागत है। माँ भगवती दुर्गा की कृपा आप और आपके पूरे परिवार पर सदा सर्वदा बनी रहे। दोस्तों, माघ मास के शुक्ल पक्ष की प्रतिपदा तिथि से लेकर और नौमी तिथि तक का समय Gupt Navratri का समय होता है। Gupt Navratri, जैसा कि नाम से ही पता चल रहा है, अत्यंत ही गोपनीय होती है इस समय में की गई साधना और भगवती की आराधना। वर्ष भर में चार नवरात्रि आती है, दो प्रकट नवरात्रि होती है और दो गुप्त नवरात्रि होती है। चैत्र मास की नवरात्रि और आश्विन मास की जो नवरात्रि होती है, इसे हम प्रकट नवरात्रि कहते हैं। इस समय में माँ भगवती की आराधना धूमधाम से की जाती है। लेकिन जो Gupt Navratri होती है, आषाढ़ मास के शुक्ल पक्ष में प्रतिपदा तिथि से लेकर और नौमी तिथि तक, और माघ मास में प्रतिपदा तिथि से लेकर नौमी तिथि तक का जो समय होता है, ये Gupt Navratri के नाम से जाना जाता है। तो इस समय में जो हम पूजा आराधना करते हैं, जिस भी मंत्र का जप करते हैं, जिस भी मनोकामना से हम पूजा करते हैं माँ भगवती की, वो बहुत ही गुप्त तरीके से की जाती है। मतलब इस समय में जो की गई आराधना होती है, वो जितनी अधिक गोपनीय तरीके से की जाएगी, उतना अधिक श्रेष्ठ फल की हमें प्राप्ति होती है। और हम जिस भी कामना से Gupt Navratri में भगवती की आराधना करते हैं, वो हमारी कामना बहुत ही शीघ्र पूर्ण होती है। दोस्तों, साल 2022 में माघ मास की नवरात्रि 2 फरवरी से शुरू हो रही है और माघ मास की Gupt Navratri में किस दिन हमें कौन सी देवी की आराधना करनी है, भगवती दुर्गा के किस स्वरूप की आराधना हमें किस दिन करनी है, इसके बारे में वीडियो पहले से अपलोड है, तो आप उसे एक बार ज़रूर देख लीजिए। आज की वीडियो में हम जानेंगे कि नवरात्रि में, Gupt Navratri में हम भगवती की आराधना करने जा रहे हैं तो किस प्रकार से करें, पूजा की विधि क्या होगी, कलश स्थापना किस प्रकार से करना चाहिए, किस मंत्र का जाप करें जिससे कि समस्त मनोकामनाएं पूर्ण हो, माँ को कौन सा भोग अर्पित करें जिससे वो प्रसन्न हो और हम पर कृपा करें, Gupt Navratri में हमें किन बातों का ध्यान रखना चाहिए, कौन सी गलतियां हमें भूल कर भी नहीं करनी चाहिए और Gupt Navratri में माँ भगवती की हम आराधना किस प्रकार से करें, कौन सी वस्तु उन्हें अर्पित करें जिससे कि मन की समस्त कामनाएं पूर्ण हो। तो आज की वीडियो में मैं ये सभी बातें आपसे शेयर करने वाली हूँ, तो वीडियो को पूरा ज़रूर देखिए और अगर आपको आज की वीडियो अच्छी लगे तो लाइक भी ज़रूर कीजिए, शेयर कीजिए फैमिली फ्रेंड्स के साथ। और चैनल पर पहली बार आए हैं, अगर अभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो आज की वीडियो अगर आपको अच्छी लगे तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिए और बेल बटन को भी प्रेस कर लीजिए। इससे ये होगा कि इस चैनल पर जो नई वीडियो अपलोड होंगी उनकी नोटिफिकेशन आपको सही समय पर प्राप्त हो जाएगी।
दोस्तों, Gupt Navratri में माँ भगवती दुर्गा के नौ स्वरूपों के अलावा हम दस महाविद्याओं की भी आराधना करते हैं। जैसे कि हम चैत्र नवरात्रि में या शारदीय नवरात्रि में जो आराधना करते हैं उसमें माँ भगवती दुर्गा के नौ स्वरूप की ही आराधना की जाती है। लेकिन Gupt Navratri में माँ भगवती दुर्गा के नौ स्वरूपों के अलावा हम दस महाविद्याओं की भी आराधना करते हैं और वो दस महाविद्याएं हैं माँ काली, माँ तारा देवी, माँ त्रिपुर सुंदरी, माँ भुवनेश्वरी, माँ छिन्नमस्ता, माँ त्रिपुर भैरवी, माँ धूमावती, माँ बगलामुखी, माँ मातंगी और माँ कमला देवी। तो ये दस महाविद्याएं हैं जिनकी आराधना Gupt Navratri में की जाती है। और अब बात करते हैं Gupt Navratri की पूजा विधि के बारे में, लेकिन इससे पहले जान लेते हैं कि Gupt Navratri में घट स्थापना का शुभ मुहूर्त क्या है। दोस्तों, पहले दिन हम घट की स्थापना करेंगे और उसके बाद प्रतिदिन यानी कि पूरे नौ दिन तक सुबह शाम दोनों समय भगवती की आराधना की जाएगी। तो घट स्थापना का जो शुभ मुहूर्त है दो फरवरी को प्रातःकाल सात बजकर नौ मिनट से आठ बजकर इकतीस मिनट तक का जो समय है, ये समय घट स्थापना यानी कलश की स्थापना करने के लिए सबसे शुभ मुहूर्त है। और अब जानते हैं कलश की स्थापना और पूजा विधि के बारे में। देखिए, Gupt Navratri पहले दिन यानी कि दो फरवरी के दिन बुधवार के दिन शुरू हो रही है, तो प्रातःकाल जल्दी उठ जाएं, मतलब ब्रह्म मुहूर्त में उठ जाएं, सूर्योदय से पहले उठकर स्नान इत्यादि कर लें। और आज के दिन हमें लाल वस्त्र धारण करने चाहिए। जब भी हम भगवती की आराधना करते हैं, माँ दुर्गा की साधना करते हैं, तो हमें लाल रंग के वस्त्र धारण करके पूजा करनी चाहिए। और अगर आप लाल रंग के वस्त्र नहीं पहनते हैं तो ऐसे में आप गुलाबी रंग के वस्त्र धारण करें या कोई भी हल्के रंग के वस्त्र धारण करें। कभी भी काले या नीले रंग के वस्त्र धारण नहीं करने चाहिए गृहस्थाश्रमी को, इस बात का ध्यान रखें। और आज के दिन जब आप स्नान इत्यादि कर लेते हैं उसके बाद सर्वप्रथम सूर्यदेव को जल अर्पित करें। उसके बाद अपने घर के ईशान कोण में माँ भगवती दुर्गा की चौकी स्थापित करनी है आपको। तो आप एक लकड़ी की चौकी लें, लाल वस्त्र बिछाएं, उसके ऊपर माँ भगवती दुर्गा की जो भी मूर्ति या तस्वीर आपके पास है उस चौकी पर विराजित कीजिए। आप अगर आपके पास विग्रह है तो उनका अभिषेक कीजिए पंचामृत से, दूध, दही, घी, शहद, शक्कर, पांच चीजें मिलाकर पंचामृत बनाकर, या आप चाहें तो अलग अलग भी इन सभी वस्तुओं से माँ भगवती का अभिषेक कर सकते हैं। और अगर आपके पास ये सभी वस्तुएं नहीं हैं तो आप सिर्फ शुद्ध जल, गंगा जल से भगवती का अभिषेक करें। इसके बाद माँ दुर्गा को लाल वस्त्र अर्पित करें। माँ दुर्गा के सामने शुद्ध घी का दीपक प्रज्वलित करें। और इसके बाद आपको कलश की स्थापना करनी है। तो कलश की स्थापना के लिए आपको एक पात्र चाहिए। आप चाहें तो तांबे का पात्र ले सकते हैं, पीतल का पात्र ले सकते हैं, मिट्टी का भी पात्र ले सकते हैं, किसी भी धातु का पात्र ले सकते हैं आप, जो भी आपके पास उपलब्ध हो। और उसमें आपको थोड़ा सा गंगा जल डालना है, शुद्ध जल से उसे भर दीजिए। और इसमें आप साबुत हल्दी, एक सुपारी, एक सिक्का, अक्षत और पुष्प डालिए।
पांच वस्तुएं कलश में अवश्य डालनी चाहिए जब हम कलश की स्थापना करते हैं। तो पंच पल्लव रखें इसके ऊपर और उसके ऊपर आपको पूर्ण पात्र रखना है। पूर्ण पात्र क्या होता है? कलश के ऊपर एक प्लेट में या फिर एक ढक्कन में, मिट्टी का जो ढक्कन होता है आप वो भी ले सकते हैं, उसमें थोड़े से चावल रखकर हम जो पंच पल्लव के ऊपर रखते हैं उसे पूर्ण पात्र कहा जाता है। और इसी पूर्ण पात्र में आपको नारियल की स्थापना करनी है। तो नारियल में आप चुनरी लपेट सकते हैं, स्वास्तिक बनाकर, और चाहे तो कलावा भी लपेट सकते हैं। चुन्नी माँ को अवश्य अर्पित करनी चाहिए, चाहे तो नारियल में भी आप चुन्नी लपेट दीजिए। इस प्रकार से आपकी कलश की स्थापना हो गई। और कलश हमेशा माँ दुर्गा के चित्र या मूर्ति जो भी आपने स्थापित किया है उसके दाईं तरफ होना चाहिए। कलश के नीचे आप रंगोली बना सकते हैं, स्वास्तिक बना सकते हैं या फिर अष्टदल कमल बना सकते हैं चावल के द्वारा। इस प्रकार से आपको कलश की स्थापना करनी है, मतलब कलश के नीचे भी आपको आसन अवश्य देना है और उसके बाद पूर्ण पात्र आपको कलश पर अवश्य रखना चाहिए। और जब भी हम कोई विशेष पूजा करते हैं या प्रतिदिन की भी पूजा करते हैं तो सर्वप्रथम गणेश जी की पूजा की जाती है। तो गणपति की स्थापना कर लीजिए। अगर आपके पास गणपति की मूर्ति है तो विराजित कर सकते हैं भगवती के साथ, नहीं तो आप सुपारी पर कलावा लपेट कर भी पान के पत्ते पर थोड़ा सा चावल रखकर उसके ऊपर ये सुपारी स्थापित करके और गणपति बना सकते हैं। इनकी पूजा गणपति के स्वरूप में आप कीजिए। तो सर्वप्रथम इन्हीं की पूजा की जाएगी, यानी कि धूप, दीप, पुष्प इत्यादि सर्वप्रथम आप गणेश जी को अर्पित करें, भोग लगाएं इन्हें, और उसके बाद आप कलश की पूजा करेंगे, माँ भगवती की पूजा आराधना करेंगे, मंत्र जप इत्यादि जो भी आपको करना है गणेश जी की पूजा के बाद ही करेंगे। अब अगर आप व्रत धारण करना चाहते हैं या सिर्फ नौ दिन की पूजा आराधना करना चाहते हैं, जो भी आपकी भावना हो उसके अनुरूप आप माँ दुर्गा के सामने हाथ में जल और पुष्प लेकर संकल्प ले लीजिए कि आप नौ दिन तक भगवती की आराधना करेंगे, व्रत धारण करेंगे या बिना व्रत व्रत धारण किए भी पूजा करना चाहते हैं तो अपनी कामना का संकल्प लेते हुए अपनी पूजा का संकल्प भी आप ले लीजिए। अब आप माँ दुर्गा को सुहाग की सामग्री अर्पित करें, धूप दीप नैवेद्य से उनकी पूजा करें, लाल पुष्प माँ को अर्पित करें, लाल चुन्नी माँ को अर्पित करें। आप चाहें तो श्रृंगार में सोलह श्रृंगार की सामग्री भी चढ़ा सकते हैं, नहीं तो कम से कम पांच चीजें अवश्य होनी चाहिए, यानी कि लाल रंग की चूड़ियां, सिंदूर, बिंदी और मेहंदी, पांच चीजें मिलाकर माँ को अवश्य अर्पित कीजिए। इसके बाद आप वहीं बैठकर माँ के सामने मंत्र का जप कर सकते हैं या जो भी आपकी साधना हो, जो भी आपकी कामना के अनुरूप कोई मंत्र जप करना चाहते हैं, दुर्गा सप्तशती का पाठ करना चाहते हैं, सिद्ध कुंजिका स्तोत्र का पाठ करना चाहते हैं, माँ के सामने बैठकर आप अपनी इच्छा के अनुसार और अपनी कामना के अनुसार मंत्र का जप, पाठ का जप कर सकते हैं। और अब बात करते हैं कि माँ भगवती दुर्गा को हमें कौन सा भोग अर्पित करना चाहिए जिससे कि मन की समस्त कामनाएं पूर्ण होती हैं। देखिए, माँ को हम जो भी वस्तु अपनी श्रद्धा से, प्रेम से अर्पित करते हैं, माँ भगवती उसे स्वीकार करती हैं। चाहे हम फलों का भोग लगाएं, मिठाई का भोग लगाएं या कोई पकवान बनाकर भोग लगाएं, माँ उसे सहर्ष स्वीकार करती हैं। लेकिन माँ का प्रिय भोग माना जाता है लौंग और बतासा। तो आप एक पान के पत्ते पर एक बतासा और दो लौंग रख कर माँ को अर्पित करें। प्रतिदिन ये भोग आपको अर्पित करना चाहिए, मतलब सुबह शाम हम दोनों समय जो पूजा कर रहे हैं उसमें लौंग और बतासे का भोग हमें अवश्य लगाना चाहिए। बाकी आप चाहे जो भी वस्तु भोग स्वरूप अर्पित करते हैं अवश्य अर्पित करें, पर ये एक बहुत ही महत्वपूर्ण भोग होता है जो गुप्त नवरात्रि में माँ को अवश्य हमें लगाना चाहिए। और अब बात करते हैं कि गुप्त नवरात्रि में हमें किन बातों का विशेष कर ध्यान रखना चाहिए। देखिए, गुप्त नवरात्रि में आप चाहे व्रत रखें या ना रखें, लेकिन सुबह शाम पूजा अवश्य कीजिए। प्रतिदिन की पूजा करें आप, सुबह शाम दोनों समय, चाहे आप घट की स्थापना करें या ना करें, भगवती की आराधना अपने घर के मंदिर में भी आप अगर कर रहे हैं तो आप कुछ विशेष बातों का ध्यान रखें। जैसे कि आपको इन दिनों में, इन नौ दिनों में आपको किसी भी प्रकार से तामसिक भोजन का सेवन नहीं करना चाहिए। प्रयास करें कि घर में किसी भी प्रकार से लहसुन प्याज ना बने, मतलब मांस मदिरा का सेवन बिल्कुल भी ना करें। झूठ नहीं बोलना चाहिए इस समय में, किसी की भी निंदा नहीं करनी चाहिए, किसी की भी चुगली नहीं करनी चाहिए, अपशब्द नहीं बोलना चाहिए, क्रोध नहीं करना चाहिए। स्त्रियों का सम्मान करें, बड़े बुजुर्गों का सम्मान करें। ये ऐसा समय होता है नवरात्रि, जैसे कि हम चैत्र नवरात्रि या शारदीय नवरात्रि में जिन नियमों का पालन करते हैं उसी प्रकार से हमें इस समय में भी पूरी तरह से ब्रह्मचर्य का पालन करना चाहिए। अगर आप व्रत करते हैं तब भी आपको इस नियम का पालन करना चाहिए और व्रत नहीं करते हैं, चाहते हैं कि भगवती की कृपा आप पर सदैव बनी रहे, परिवार आपका हमेशा सुखी रहे, समृद्ध रहे, तो इस नवरात्रि के समय में इन नियमों का पालन आपको अवश्य करना चाहिए। और अब बात करते हैं कि गुप्त नवरात्रि में माँ भगवती को ऐसी कौन सी वस्तु अर्पित करें जिससे कि मन की समस्त कामनाएं पूर्ण हो। जिस भी कामना से हम भगवती की आराधना कर रहे हैं वो हमारी कामना भगवती अवश्य पूर्ण करें। उसके लिए आज आपको चाहिए, मतलब गुप्त नवरात्रि में प्रतिदिन आपको चाहिए कि पान के पत्ते पर थोड़े से लाल पुष्प, आप चाहें तो गुलाब के पुष्प या गुड़हल के पुष्प रखकर माँ को अर्पित करें। इससे आपके मन की समस्त कामनाएं पूर्ण होती हैं। माँ भगवती अत्यंत ही प्रसन्न होती हैं अगर हम उनके सामने पान के पत्ते पर पुष्प रखकर अर्पित करते हैं, विशेषकर लाल पुष्प। दोस्तों, आज की वीडियो में गुप्त नवरात्रि की संपूर्ण पूजा विधि के बारे में हमने जाना, लेकिन अगली वीडियो में आपको जानकारी मिलेगी कि अपनी कामना के अनुरूप आप किस मंत्र का जप करें। जैसे कि अगर आपको धन प्राप्ति की कामना है, संतान प्राप्ति की कामना है, विवाह की कामना है, शीघ्र विवाह चाहते हैं, मन चाहा जीवन साथी चाहते हैं, कर्ज से मुक्ति चाहते हैं, या और भी कोई विशेष मनोकामना है, तो उसके लिए गुप्त नवरात्रि में आप किस प्रकार से भगवती की आराधना करें, किस मंत्र का जाप करें। और आपके अगर कोई और भी प्रश्न हो तो कमेंट बॉक्स में अवश्य लिखें। तो आशा करती हूँ आज की वीडियो से आपको लाभ अवश्य होगा। और अगर आपको आज की वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक ज़रूर कीजिए, शेयर भी ज़रूर कीजिए फैमिली फ्रेंड्स के साथ। और चैनल पर पहली बार आए हैं, अगर अभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो आज की वीडियो अगर आपको अच्छी लगे तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिए और बेल बटन को भी प्रेस कर लीजिए। इससे ये होगा कि इस चैनल पर जो नई वीडियो अपलोड होंगी उनकी नोटिफिकेशन आपको सही समय पर प्राप्त हो जाएगी। मैं मिलती हूँ आपसे अगली वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार।